डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है मिथुन यानी कि Gemini के संपूर्ण जीवन के महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में। अर्थात यह है कि हम इस वीडियो में पहले तो बात करेंगे कि जो mithun lagna या राशि के जातक होते हैं इनके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, इनके पॉजिटिव पॉइंट्स क्या होते हैं, इनके नेगेटिव पॉइंट्स क्या होते हैं। संक्षिप्त में इस बारे में चर्चा करेंगे। आने वाले समय में मैं एक विस्तार में वीडियो अवश्य बनाऊंगा, लेकिन इस वीडियो में हम एक संक्षिप्त में चर्चा करेंगे। साथ ही में हम देखेंगे कि ये जो अप्रैल 2022 में बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रहों का राशि परिवर्तन हुआ है, बृहस्पति, शनि, राहु, केतु, और बहुत ही कम अंतराल में हुआ है, तो ये आने वाले पाँच साल ये चार ग्रह आपके जीवन पर क्या-क्या प्रभाव डाल सकते हैं, क्या-क्या हो सकता है, उस पर पे भी हम उस बात पर भी हम चर्चा करेंगे संक्षिप्त में। तो उस राशिफल पर तो हम चलेंगे, लेकिन उससे पहले एक बार इस बात पर नज़र डाल लेते हैं कि मिथुन यानी कि Gemini लग्न या राशि के जातक कैसे होते हैं, इनके क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं। Gemini यानी कि मिथुन काल चक्र की तीसरी राशि, काल पुरुष की कुंडली में तीसरा भाव। शुरुआत करेंगे Gemini यानी कि मिथुन के पॉजिटिव पॉइंट्स के साथ। काल पुरुष की कुंडली में तीसरा भाव है तो इनके अंदर जो स्पीकिंग क्वालिटीज़ होती हैं, स्पीच क्वालिटी होती है, वाणी की जो इनकी क्षमता होती है वो बहुत अच्छी होती है। बहुत अच्छे स्पीकर्स होते हैं ये, वाणी पर कंट्रोल होता है, अपनी वाणी से लोगों को रिझा सकते हैं, अपनी वाणी से लोगों को कन्विंस कर सकते हैं। ये चीज़ इनकी सबसे आ, एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट कह सकते हैं कि जो इनकी कम्युनिकेशन स्किल्स है वो अच्छी होती है। बहुत ऑब्जर्वेंट होते हैं, हर चीज़ को ऑब्जर्व करते हैं। आपको लग रहा होगा कि ये एक जगह बैठे हैं तो इनको ये नहीं पता कि इनकी साइड में क्या चल रहा है, क्योंकि ये देख नहीं रहे, लेकिन ऐसी चीज़ नहीं है। ये भले ही आपको देख रहे हैं, भले ही सामने देख रहे हैं, लेकिन इनके आजू बाजू क्या चीज़ चलती है वो भी इनको पता होता है। बहुत ऑब्जर्वेंट होते हैं, इनकी ऑब्जर्वेशन स्किल्स बहुत होती है।
लोगों की तरफ काफ़ी सिंपथेटिक एटीट्यूड होता है, लोगों की मदद करना चाहते हैं, उनके दुख दर्द को बहुत आराम से समझते हैं और कोशिश करते हैं कि उनकी मदद कर पाएँ किसी भी तरह से। सेक्सुअल एनर्जी बहुत होती है इनमें। मिथुन या मैथुन, इस नाम से ही काफ़ी क्लियर है कि, कि जो जातक होते हैं इनमें सेक्सुअल एनर्जी बहुत होती है। आर्टिस्टिक नेचर होता है इनका, कलात्मक नेचर होता है। बुध की राशि है, बुध का लग्न है, तो इनके अंदर कला की कोई कमी नहीं होती। कोई ना कोई कला का फॉर्म, कोई ना कोई आर्ट फॉर्म इनके साथ जुड़ा ही होता है। या तो ये आर्टिस्ट होते हैं किसी तरह के, पेंटिंग करते हैं या कोई इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं, कुछ ना कुछ चीज़ आर्ट फॉर्म के साथ ये जुड़े ही होते हैं। एक पॉपुलैरिटी की इनमें बहुत चाह होती है, चाहते हैं कि ये पॉपुलर हों, ये चाहते हैं कि लोगों के बीच में इनको फेम मिले, लोग इनको जाने पहचाने, ये इनके अंदर बहुत प्रबल इच्छा होती है। काफ़ी इंटेलेक्चुअल होते हैं, काफ़ी इंटेलिजेंट होते हैं। मैथमेटिक्स क्वालिटी इनकी बहुत अच्छी होती है। यूजुअली अनटिल अनलेस इनके जो लग्न के स्वामी है, राशि के स्वामी है बुध, वो बहुत बुरी तरह से प्लेस्ड है तो कुछ प्रॉब्लम आती है, अदरवाइज इनके मैथमेटिक्स स्किल्स बहुत अच्छे होते हैं। वाक्य पटुता होती है इनके पास, बातों को घुमा देते हैं, आपको समझ भी नहीं आएगा आप इनसे बात कर रहे हैं और ये कब बातों को घुमा देंगे और आपको अपनी बातों के जाल में फंसा देंगे। शायद दो तीन घंटे बाद या एक दो दिन बाद आपको समझ आएगा कि इन्होंने आपको अपनी बातों में घुमा दिया। इसीलिए बहुत अच्छे वकील भी बनते हैं, बातों में लोगों को घुमा देते हैं। हर जगह ये चाहते हैं कि आ, अच्छे दिखें, ये नहीं चाहते कि कोई इनको बुरा कहे। ये भी एक इनकी अच्छी ही क्वालिटी होती है, इसलिए ये ज़्यादा किसी का बुरा कर भी नहीं पाते। ये हमेशा चाहते हैं कि आ, सबकी आंखों में अच्छा बन के रहना चाहते हैं, कि लोग पीठ पीछे भी इनके बारे में बोलें कि बहुत अच्छे लोग हैं। ये इनके अंदर एक क्वालिटी ही कह सकते हैं, क्योंकि जो किसी का बुरा करना नहीं चाहता वह व्यक्ति अच्छा ही होता है। स्ट्रॉन्ग माइंडसेट होता है इनका, पॉजिटिव माइंडसेट होता है, पॉजिटिव थिंकर होते हैं। यूजुअली अपने लाइफ में ये पॉजिटिव ही सोचते हैं। वर्सटाइल नेचर होता है, ये बहुत कार्य कर सकते हैं। शायद किसी एक चीज़ में इनकी परफेक्शन ना हो, लेकिन बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, जिसको इंग्लिश में कहते हैं कि jack of all trades and master of none. बहुत कार्य कर सकते हैं ये। वर्सटाइल नेचर होता है इनका, ये भी करेंगे वो भी करेंगे, हर चीज़ सीखने के लिए भी तैयार होते हैं। मैं दोबारा कह रहा हूँ कि ज़रूरी नहीं कि इनको उस कार्य में परफेक्शन हो, लेकिन बहुत कुछ सीखने का प्रयास और बहुत कुछ कर भी पाते हैं। रीडिंग किताबें पढ़ने का इनको शौक़ होता है। यूजुअली यदि इनके जो बुध है अच्छी तरह से प्लेस्ड हैं तो एक कई किताबें अपने पास रखते भी हैं, खरीदते हैं, किताबों पर इन्वेस्ट करते हैं, इनको किताबें खरीदना अच्छा लगता है। अडेप्टिव नेचर होता है इनका, चीज़ों के साथ फ्लेक्सिबल हो जाते हैं, ये इनका प्लस पॉइंट होता है। इनको यात्रा करनी पसंद है और क्योंकि इनका एक नेचर फ्लेक्सिबल है इसलिए कि कई जगह पे यात्रा भी कर सकते हैं। जिनका नेचर फ्लेक्सिबल नहीं होता उनको यात्रा करने में बहुत प्रॉब्लम होती है। उनको अगर अपनी पसंद की सोने की जगह नहीं मिली, पसंद का खाना नहीं मिला, पसंद का पानी नहीं मिला, पसंद का एटमॉस्फेयर, टेम्परेचर, ये सब नहीं मिला तो वो यात्रा नहीं कर पाते। लेकिन जो mithun lagna या राशि के जातक हैं ये बहुत अडेप्टिव होते हैं, कहीं भी रह लेते हैं। दिल्ली में पैदा हुए थे तो गोवा में भी रह लेंगे, हिमाचल में पैदा हुए थे तो महाराष्ट्र में भी रह लेंगे, वेस्ट बंगाल में पैदा हुए थे तो राजस्थान में भी रह लेंगे। इस तरह का इनका नेचर होता है, अडेप्टिव होते हैं। चीज़ों को एनालाइज बहुत अच्छा करते हैं। चीज़ों को एक, अगर इनको आप कुछ एनालिसिस करने के लिए दे दीजिए तो हर चीज़ को आपको एनालाइज करके point of point wise point wise आपको बहुत अच्छी तरह से बता देंगे। और रिटेंशन पावर भी इनकी बहुत अच्छी होती है। रट्टू तोता भी इनको बोल सकते हैं, उसमें कुछ गलत नहीं होगा क्योंकि रिटेंशन पावर एक बार पढ़ लिया तो यूजुअली इनको याद हो जाता है। तो ये थे इनके कुछ सकारात्मक पॉइंट्स। मुझे समय मिला तो आगे चलकर मैं एक विस्तृत वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। थोड़े नेगेटिव पॉइंट्स पे बात कर लेते हैं। एयरी यानी कि वायु तत्व की राशि है, तो एक जो इनकी प्रॉब्लम होती है कि ये ख्यालों की दुनिया में बहुत रहते हैं। वायु तत्व की राशि है, अपने सपनों की दुनिया में इनको रहना बहुत पसंद आता है और उसमें रहते भी हैं। उसमें बहुत अच्छा फील करते हैं कि हाँ ये होगा वो होगा, फ्यूचर के बारे में बहुत सोचते हैं, इमेजिनेशन बहुत होता है इनका। वो अच्छा भी है, लेकिन कभी-कभी उसके कारण क्या होता है, ये इम्प्रैक्टिकल हो जाते हैं और बहुत टाइम वेस्ट कर देते हैं। कभी-कभी बहुत केयर फ्री एटीट्यूड हो जाता है, चलो देख लेंगे, चलो कर लेंगे, कोई बात नहीं। ये चीज़ इनके लिए बहुत नेगेटिव होती है। द्विस्वभाव की राशि है तो डबल माइंडेड रहते हैं, हर चीज़ में डबल माइंडेड, ये लेना है या ये लेना है, ये करना है या वो करना है। तो ये जो डबल माइंडेडनेस है इनकी, ये इनको ज़िंदगी भर परेशान करती है। और यही एक नेचर इनका डिसीजन मेकिंग में भी है। निर्णय लेने में, निर्णय तक पहुंचने में इनको बहुत परेशानी होती है। सौ बार खुद सोचेंगे, फिर किसी से पूछेंगे, फिर कुछ पढ़ेंगे उसके बारे में, रिसर्च करेंगे, फिर भी जब वो डिसीजन लेने का टाइम आएगा ये तब उसके बाद भी इतना सब सब करने के बाद भी परेशान रहेंगे। इनसे निर्णय लेना, इनके लिए कोई निर्णय लेना थोड़ा मुश्किल होता है। काफ़ी फिकल माइंडेड होते हैं। अभी कुछ सोच रहे हैं, आधे घंटे बाद कुछ और सोचेंगे जो कि उससे एकदम विपरीत होगा।
ये चीज़ भी इनको बहुत तंग करती है। कुछ काम ये स्टार्ट करते हैं उसको ख़त्म नहीं कर पाते। अगर इन्होंने सौ चीज़ें स्टार्ट करी हैं तो उसमें से आप देखेंगे कि साठ या सत्तर चीज़ें इन्होंने स्टार्ट करके छोड़ दी हैं, या अगर दस चीज़ें स्टार्ट करी है तो पाँच या छः चीज़ें स्टार्ट करके छोड़ देते हैं। ये भी इनका बहुत नेगेटिव पॉइंट है। एक इनका मैंने सबसे नेगेटिव पॉइंट जो मैंने ऑब्जर्व किया है, देखिए ऑब्जर्वेशन से ही ये चीज़ें आती हैं, ये लीडरशिप क्वालिटी लैक करते हैं। कितना भी टैलेंट हो, लीडर बन के उभरना इनके लिए थोड़ा प्रॉब्लमेटिक होता है। ये किसी के अंडर काम कर लेते हैं, लेकिन अपने आप काम करना या अपने आप कुछ डिसीजन लेना या अपने आप एक लीडर बनना, वो इनके अंदर लैक होता है, लैक करता है। मैं ये नहीं कह रहा सभी, भाई अगर आपका लग्न बहुत स्ट्रांग है, लग्न में आ, कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रह बैठे हैं, जैसे कि मंगल है, बृहस्पति है, even Rahu for that matter, तो तो ये लोग सेल्फ एम्प्लॉयड या कुछ लीडर बन के उभर सकते हैं। अदरवाइज़ इनको लीडरशिप दिखाने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है। एक और नेचर जो इनका बहुत नेगेटिव है वो है इनकंसिस्टेंसी। ये कभी भी कंसिस्टेंट नहीं रह पाते। जैसा मैंने कहा, द्विस्वभाव की राशि है, वायु तत्व की राशि है, कंसिस्टेंसी की इनके लाइफ में कमी होती है और यही चीज़ इनको हैम्पर करती है। ये थोड़े से यदि कंसिस्टेंट हो जाए, अगर दो महीने के लिए भी कंसिस्टेंसी इनके लाइफ में आ जाए तो बहुत कुछ अचीव कर सकते हैं, लेकिन कंसिस्टेंसी नहीं आ पाती। बहुत एंक्शियस होते हैं। एक होता है व्यक्ति जिसको एंग्जाइटी है, एंक्शियस है वो, ये वो लोग होते हैं जो ओवर एंक्शियस होते हैं। सपोज इनको कुछ चीज़ पता करनी है, फॉर एग्जांपल नोएडा में एयरपोर्ट बन रहा है, इनको पता चलेगा कि नोएडा में एयरपोर्ट बनना है, तो एक नॉर्मल व्यक्ति देखेगा चलो भाई एयरपोर्ट बन रहा है, पता करेगा कब तक बनेगा, कौन बना रहा है, ये चीज़ दो तीन चीज़ें पता करेगा। ये क्या करेंगे, ये जब सोने जाएंगे, अपने बेड पे लेटेंगे, मोबाइल ऑन करेंगे और उसके बारे में पूरी जानकारी निकाल लेंगे, कहाँ बन रहा है, कितना एरिया है, कब तक चालू होगा, कौन-कौन से एयरप्लेन आएंगे, किसको ठेका गया है, क्या बाहर की कंट्री इन्वॉल्व है इसकी कंस्ट्रक्शन में, कौन-कौन सी गवर्नमेंट इसमें इन्वॉल्व है, स्टेट गवर्नमेंट का कितना हिस्सा है, सेंट्रल गवर्नमेंट का कितना हिस्सा है, ऐसी चीज़ें उसके बारे में पता कर लेंगे, जान कर लें, जान लेंगे, जिसका इनकी अपनी ज़िंदगी में कोई यूज़ नहीं होगा, लेकिन क्योंकि वो नहीं जानेंगे तो तब तक इनको एंग्जाइटी रहेगी। तो इस तरह की भी चीज़ें ये बहुत करते हैं। मीनिंगलेस इन्फॉर्मेशन बहुत कलेक्ट करके रखते हैं। जैसा मैंने कहा कि एक चीज़ के बारे में इतनी इन्फॉर्मेशन ले लेंगे जिसकी ज़रूरत ही नहीं होती। कभी-कभी जजमेंटल हो जाते हैं, ये भी इनकी एक नकारात्मक चीज़ है। जजमेंटल कमेंट्स भी पास कर देते हैं जो अच्छी चीज़ नहीं होती। कभी भी किसी के बारे में जजमेंटल नहीं होना चाहिए। हमें नहीं पता है वह व्यक्ति किस चीज़ से गुजर रहा है, उसकी आ, उसका बेस क्या है, उसका पास्ट क्या है, तो कभी भी जजमेंटल नहीं होना चाहिए। लेकिन यह व्यक्ति कभी-कभी जजमेंटल हो जाते हैं। और एक और चीज़ जो इनको बहुत तंग करती है वो है इम्पेशंस। कभी-कभी इतने इम्पेशेंट हो जाते हैं कि अपना ही नुकसान करते हैं। इनकी ज़िंदगी में 12 से 15 या 12 से 16, ये जो टीनेज इनके अर्ली टीनेज ईयर्स होते हैं, इसमें कुछ बहुत सिग्निफिकेंट होता है, या तो पॉजिटिव या तो नेगेटिव। 22 से 25 के बीच में कुछ बहुत अच्छा होता है इनकी लाइफ में, कुछ ना कुछ सकारात्मक होता है। उसके बाद 27 से 32 इस पीरियड में थोड़ी कंसिस्टेंसी इनकी लाइफ में ज़रूर आती है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण ईयर्स हैं इनकी लाइफ के। उसके बाद तो डिपेंड करता है कि कुंडली कैसी है, अदरवाइज़ ये जो समय है, ये जो काल है, इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ये था एक संक्षिप्त में विवरण मिथुन के बारे में। अब हम देखते हैं कि आने वाले पाँच साल कैसे रहेंगे mithun lagna या मिथुन राशि के लिए। अब देखते हैं कि जो पिछले महीने यानी कि अप्रैल 2022 में चार प्रमुख ग्रहों का राशि परिवर्तन हुआ है, यानी कि शनि, बृहस्पति, राहु और केतु, उनका क्या प्रभाव रहेगा mithun lagna या राशि के जातकों पर। शुरुआत करेंगे देवगुरु बृहस्पति के साथ। देवगुरु बृहस्पति अप्रैल में पाइसिस यानी कि मीन में प्रवेश कर गए और अगले पाँच साल आपके दसवें भाव से दूसरे भाव तक गोचर करेंगे। इस समय दसवें भाव पे हैं तो ये जो आने वाला साल है आपके करियर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे हंस महापुरुष योग बना रहे हैं, राजयोग बना रहे हैं, क्योंकि दो केंद्रों के स्वामी हैं, एक केंद्र में स्थापित हैं। तो अगला एक साल अपने करियर पर डिवोट डिवोट कीजिए। करियर में नई उन्नति प्राप्त कर सकते हैं, बहुत अच्छा समय रहेगा आपके लिए। प्रॉपर्टी बनाने के लिए अच्छा समय है, गाड़ी खरीदने के लिए अच्छा समय है, धन संचय करने के लिए अच्छा समय है, सेविंग्स बढ़ाने के लिए अच्छा समय है, इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा समय है, कोर्ट केसेस में जीत प्राप्ति के लिए अच्छा समय है, करियर में आगे बढ़ने के लिए समय अच्छा है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए समय अच्छा है, करियर में कंपटीशन को फेस करने के लिए समय बहुत अच्छा है। तो ये जो एक साल है 2022 से 2023, बृहस्पति जी की आप पर कृपा रहेगी, विशेष कृपा रहेगी। आप कई जगहों पर बहुत कुछ अच्छा हासिल करेंगे, रिकग्निशन मिलेगा आपको, मान सम्मान मिलेगा, गवर्नमेंट से मान सम्मान मिल सकता है और पद प्राप्ति का योग है, यानी कि कुछ ना कुछ सिग्निफिकेंट आप अपने लाइफ में इस एक साल में ज़रूर करेंगे। 2023 से 24 बृहस्पति आपके ग्यारहवें स्थान में रहेंगे। मेष राशि है, उनके मित्र ग्रह की राशि है और लाभ स्थान है। बृहस्पति सबसे लाभकारी ग्रह हैं, लाभ स्थान में बैठ रहे हैं, तो ये समय भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
कई महत्वपूर्ण यात्राएं आपको करने को मिलेंगी। शेयर मार्केट से बहुत पैसा कमा सकते हैं। नया बिजनेस स्टार्ट कर, कर सकते हैं। जिन लोगों की शादी टल रही थी 2023 के मध्य से 2024 के मध्य तक का समय उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण लगे रहेगा। शादी के बहुत अच्छे योग आपके लिए अवश्य बनेंगे। बिजनेस में बहुत अच्छा करेंगे और साथ ही साथ लव लाइफ स्टार्ट करने के लिए भी, और वो भी बहुत अच्छी लव लाइफ के लिए जो अगला साल है 2023 से 2024 आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। बहुत पॉजिटिव माइंडसेट रहेगा आपका। ओवरऑल वो साल भी आपके लिए अच्छा है। 2024 से 2025 बृहस्पति आपके बारहवें घर में रहेंगे। जो लोग काम के लिए देश से बाहर जाना चाहते थे उनके लिए वह साल बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। प्रॉपर्टी खरीदने के लिए वह साल भी बहुत अच्छा रहेगा। आप अपनी मनवांछित प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। भाग्य का साथ मिलेगा आपको प्रॉपर्टी खरीदने के लिए या प्रॉपर्टी संबंधित कुछ काम आपके अटक रहे हैं उस चीज़ के लिए। ये साल भी धन का संचय आप कर पाएंगे। धन की स्थिति आपकी बेटर होगी क्योंकि अर्थ त्रिकोण को देख रहे हैं, यानी कि अर्थ त्रिकोण का जो एक भाव होता है, छठा भाव, उसको देख रहे हैं और बाहर के कंट्रीज से बहुत पैसा कमाने का आपके लिए योग बनेगा। ये भी बहुत अच्छा दिख रहा है आपके लिए। बस अपनी सेहत का थोड़ा ध्यान दीजिए, स्पेशली यदि आपको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम होगी उस समय तो आपको एक साल बहुत सतर्क रहना पड़ेगा। बहुत कुछ नया सीखने को मिल सकता है आपको। ज्योतिष, तंत्र मंत्र, गूढ़ विद्याओं की तरफ आपकी रुचि बढ़ेगी, धर्म के प्रति रुचि बढ़ेगी, तंत्र साधना के प्रति रुचि बढ़ेगी और ये सब चीज़ें सीखने का भी आपका काफ़ी, ये सब चीज़ें सीखने में आपको सिद्धि भी काफ़ी प्राप्त होगी। 2025 से 26 बृहस्पति आपके लग्न में ही आके स्थापित हो जाएंगे। दसवें भाव के स्वामी हैं, लग्न में आएंगे, ये भी बहुत स्ट्रांग राजयोग है। तो वह साल भी आपके लिए करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है। शादी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि सातवीं दृष्टि सातवें घर पे रहेगी। शादी के योग पूरे साल बने रहेंगे। हल्की सी भी दशा अच्छी आएगी तो आराम से शादी हो जाएगी। धर्म के प्रति रुचि और बढ़ेगी। भाग्य का साथ आपको भरपूर मिलेगा। बहुत महत्वपूर्ण साल रहेगा आपके लिए 2025 से 2026। 2026 से 2027 बृहस्पति आपके धन स्थान पे बैठेंगे। धन के कारक हैं एक तरह के। धन स्थान में बैठेंगे तो धन में वृद्धि होगी। बृहस्पति जहां भी बैठते हैं <clears throat> उसके कारकत्व की वृद्धि करते हैं। धन स्थान में होंगे तो आपका आपका धन बढ़ेगा, आपके कुटुंब का धन बढ़ेगा, यानी कि आपके फैमिली में भी पैसा आएगा, आपके फैमिली मेम्बर्स भी पैसा कमाएंगे। शादी में जो अड़चनें चल रही थी, मैरिड लाइफ में जो अड़चनें चल रही थी, बहुत हद तक दूर हो पाएंगी। आपके पिताजी की सेहत के लिए वह साल थोड़ा नाजुक रहेगा।
लेकिन आपके माता जी को कई तरह के लाभ उस साल में अवश्य प्राप्त होंगे। पैसा जमा करने के लिए, पैसा इन्वेस्ट करने के करने के लिए, पैसे से पैसा कमाने के लिए वह साल बहुत महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि नवी दृष्टि कार्यस्थान पे कार्यस्थान पे रहेगी तो कार्य क्षेत्र से भी बहुत कुछ अच्छा अर्जित कर पाएंगे आप उस एक साल में। तो बृहस्पति <clears throat> आपके लिए बहुत अच्छे फल अवश्य देंगे। अब चलते हैं शनि महाराज पर। शनि महाराज आपके लिए भाग्य स्थान और कार्य स्थान पर गोचर करेंगे। कुछ समय के लिए अष्टम में आ जाएंगे जुलाई के बाद सात आठ महीने के लिए। तो वह जो जुलाई से अगली जनवरी, अगले साल की जनवरी तक का समय है, ये समय है आपको अपने आप की खोज करने के लिए, अपने आप को समझने के लिए। आपके करियर में कुछ उतार चढ़ाव आएंगे, लेकिन ज़्यादा उतार चढ़ाव आपके लिए पॉजिटिव होंगे। बहुत अच्छी नई जॉब आपको अवश्य मिल सकती है। 2023 की शुरुआत में आपके भाग्य स्थान में आके बैठ जाएंगे और भाग्य स्थान के स्वामी हैं, तो ढाई साल भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। बहुत तरह के लाभ होंगे, प्रॉफिट्स होंगे, इनकम के सोर्सेज बढ़ेंगे। आपके भाई बहनों के लिए भी अच्छा समय रहेगा। आपके भाई बहनों से आपको कुछ लाभ प्राप्त हो सकता है। प्रॉपर्टी रिलेटेड इश्यूज ज़रूर आएंगे, भाई बहनों के साथ, कज़न्स के साथ, वो आपको ज़रूर तंग करेंगे। ये भी समय भी आपके लिए, यदि आपके कुछ कोर्ट केसेस चल रहे हैं उसको सॉल्व करने के लिए बहुत अच्छा समय है। कॉम्प्रोमाइज़ से सॉल्व होने की सिचुएशन बहुत ज़्यादा आपके लिए उत्पन्न होगी, लेकिन भाग्य का साथ आपको इन ढाई वर्षों में अवश्य मिलेगा, यानी कि 2025 से 2027 के मध्य तक, 2023 से सॉरी 2023 से 2025 के मध्य तक। उसके बाद 2025 पे शनि महाराज आपके दसवें स्थान में आ जाएंगे और क्योंकि आपके भाग्य स्थान के स्वामी है, दसवें स्थान में आएंगे, यानी कि वो ढाई साल आपके करियर के लिए बहुत सिग्निफिकेंट टाइम होगा फिर से, क्योंकि भाग्य का साथ <clears throat> भरपूर मिलेगा। जब भी किसी चीज़ में भाग्य का साथ मिलने लग जाता है तो चीज़ कई गुना आगे बढ़ती है। और बिजनेस के लिए भी आपके लिए वो समय बहुत अच्छा होगा। जिनकी दशा उस समय अच्छी चल रही है वो कम से कम दो से तीन प्रॉपर्टी उस ढाई वर्ष के समय में बना सकते हैं और बिजनेस में भी आपके कई गुना वृद्धि हो सकती है। तो शनि महाराज का ये जो गोचर रहेगा अगले पाँच साल आपके लिए अच्छा है। अब चलते हैं राहु महाराज पर। राहु इस समय आपके लिए लाभ स्थान में है। लाभ स्थान में यानी कि ग्यारहवें स्थान में राहु का गोचर बहुत अच्छा है और आपके लिए अगले पाँच साल में वो ग्यारहवें, दसवें और नवें भाव में रहेंगे, उल्टे चलते हैं और ये तीनों ही भाव राहु के लिए अच्छे हैं।
अभी से लेकर अगले साल के अक्टूबर तक बहुत लाभ कमाएंगे, अचानक से लाभ कमाएंगे, लेकिन इच्छाओं पर कंट्रोल कीजिएगा, लालच पर कंट्रोल कीजिएगा। 2023 के मध्य से 2025 के एंड तक या 26 की शुरुआत तक राहु आपके दसवें घर में रहेंगे, ये भी समय अच्छा रहेगा। स्पेशली जो मीडिया से जुड़ा कुछ काम करते हैं या देश से बाहर काम करने के लिए जाना चाहते हैं, देश से बाहर कोई बिजनेस सेटअप करना चाहते हैं, बहुत अच्छा समय रहेगा। उसके बाद का जो डेढ़ साल का वर्ष रहेगा वो राहु आपके भाग्य स्थान में रहेंगे। भाग्य की वृद्धि तो करेंगे ही, आपको स्पिरिचुअल भी बहुत बनाएंगे, बहुत धार्मिक यात्राएं आपको कराएंगे। अब चलते हैं केतु की तरफ। केतु आपके लिए अप्रैल 2022 से अक्टूबर 2023 तक पांचवें स्थान में रहेंगे। पांचवें स्थान में केतु का गोचर बहुत अच्छा नहीं माना जाता। आपके लव लाइफ के लिए अच्छा समय नहीं रहेगा, लव लाइफ में प्रॉब्लम्स आती रहेंगी। जिनके लव लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स हैं वो ब्रेकअप तक बात पहुंच सकती है और ओवरऑल थोड़ा नेगेटिव समय लव लाइफ के लिए रहेगा। 2023 के अक्टूबर से 2025 की शुरुआत तक केतु आपके चौथे घर में रहेंगे और चौथे घर में भी केतु का आना बहुत अच्छा नहीं होता। फैमिली लाइफ के लिए, मदर के हेल्थ के लिए, प्रॉपर्टी इश्यूज़ के लिए अच्छा समय नहीं है। प्रॉपर्टी में प्रॉब्लम आएगी, मतलब कि प्रॉपर्टी रिलेटेड इश्यूज़ कुछ हो सकते हैं। घर में मरम्मत बहुत बार करानी पड़ेगी, पैसे भी अटकेंगे कहीं पे, किसी जगह पर जाके आपके। इमोशनल हेल्थ आपकी अच्छी नहीं रहेगी। ओवरऑल थोड़ा डिससेटिस्फाइड अपनी लाइफ से आप फील करेंगे। केतु का चौथे घर में आना अच्छा नहीं होता। उसके बाद 2025 की शुरुआत से 2027 तक या 26 के अंत तक केतु आपके तीसरे घर में रहेंगे, तो जो वह समय होगा वो थोड़ा बहुत बेटर होगा। तीसरा भाव केतु के लिए यूजुअली अच्छा होता है। भाई बहनों के साथ वाद विवाद ज़रूर होंगे, लेकिन ओवरऑल लाइफ में आप आगे बढ़ पाएंगे। कॉम्पिटिटिव स्पिरिट रहेगी आपके अंदर, अपने कई हर्डल्स को दूर कर पाएंगे, अपनी कई रुकावटों को दूर कर पाएंगे और पैसा भी कमा पाएंगे। तो जो दो जो तीन साल रहेंगे केतु के शुरुआत के, वो आपके लिए बहुत अच्छे नहीं रहेंगे। उसके बाद केतु आपके लिए अच्छा प्रभाव देना शुरू कर देंगे, लेकिन बाकी ग्रहों से तो आपके अच्छे ही प्रभाव दिख रहे हैं, तो वो मैनेज हो जाएगा, कुछ ज़्यादा नेगेटिव केतु का प्रभाव नहीं रहेगा। तो ये था एक ओवरऑल एनालिसिस, एक संक्षिप्त में एनालिसिस कि अगले पाँच साल मिथुन के लिए कैसे रहेंगे, और थोड़ा सा हमने चर्चा करी कि कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।